हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू नेहानुच के रसोई इस रेसेपी में मैं आपको सुखे गुलाब जामुन बना के दिखाऊंगी वो भी बहुत ही इजी मेथड से तो चलिए शुरू करते हैं सुखा गुलाब जामुन बनाने के लिए सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे जिसके लिए डेड़ कप चीनी डाले डेड़ कप पानी थोड़ा सा केसर फिर इसे मिलाएं और चीनी को पूरी तरह मेल्ट होने दे फ्लेम को हाई पे रखे देखिए चीनी मेल्ट हो गया है इसे हम पांच मिनट के लिए बॉइल करेंगे पांच मिनट हो गया है आधा नीमबू का रस डाले एक चोथा ही छोटा चमच इलाइची पाउडर इसे मिला दे फ्लेम को आफ कर दे शुगर सिरप रेड़ी है इसे हम ढख के साइड में रख देंगे एक बॉल में एक कप मिल्क पाउडर डाले एक चोथाई कप मैदा एक छोटा चमच सूजी चुटकी भर वेकिंग सोडा इन सब को अच्छे से मिला दे देखिए ये मिल गया है एक छोटा चमच दही डाले एक छोटा चमच घी थोड़ा थोड़ा गुनगुना दूट डालके इसे मिलाएं हमें इसे गुंदना नहीं है बस इसे मिलाना है देखिए ये मिल गया है अब इसमें ऐसे थोड़ा सा लेके इसका बॉल बनाएंगे छोटे छोटे बॉल्स बनाएं बॉल्स में बिल्कुल भी क्रैक नहीं आना चाहिए, देखिए इसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं है गरम ओयल में बॉल्स को डाले, बॉल्स को डालते वक्त फ्लेम को हाई पे रखे, अब लो फ्लेम पे इसे पकाए, देखिए ये एकदम डार्क ब्राउन हो गए है, अब इसे निकाल लेंगे, इसे लो फ्लेम पे ही पकाना है, बॉल्स रेडी है, इसको गरम गरम सुगर में डाल दे, चाशनी को बॉल्स के ऊपर डाल दे, सारे बॉल्स के ऊपर चाशनी अच्छे से डाल दिया है, अब इसे धक के दो घंटे के लिए छोड़ दे, दो घंटे बार धकन को हटाएं, देखिए बॉल्स का साइज बड़ा हो गया है, अब इसे निकाल देंगे, इसे पहले एक फ्लेट में निकाल ले, गुलाब जामुन को ऐसे चीनी के बुरादे में रोल करें बस हमारा सूखा गुलाब जामुन तयार है, देखा इसे बनाना कितना असान है आप सब भी इस दिवाली पे अपने घर में इस सूखी गुलाब जामन की रेसिपी को जरूर ट्राइ करें आपको बहुत पसंद आएगा